तो हम बात करने वाले हैं OnePlus 9 और OnePlus 9 Pro के बारे में जो कि यह कीолот लाइख बात करे गे हैं हमें क्या-क्या in phone मधे मिल जाता है क्या-क्या नहीं होँच कर अब है हम सारी जानकारी याज इस video में आपको दिखाने वाले हैं तो दोस्तों OnePlus 9 और और one plus nine pro जो यहां कि दो मॉडल यहां पर March में रिलीज के लिए हैं आप देखने को मिलते हैं हमें तो one plus nine की बात करें तो उसमें हमें देखने को मिलते हैं 6.5 inch का एक full HD plus display जो की full HD plus display होगा 120 hertz के साथ में आपको देखने को मिलेगा और दोसरी तरफ अगर हम बात करें one plus nine pro model की तो उसमें हमें 6.88 inch का एक full HD plus 130 hertz वाला जिसमें देखने को मिल जाता है और यह दोनों ही device जो spot करे गए हैं 888 snapdragon chipset के साथ यह spot करे गए हैं जो कि मतलब 888 snapdragon chipset के साथ यह spot करे गए हैं अगर हम दोनों ही smartphone में हम बात करें तो हमें 3.8 mm का एक left side में punch hole camera देखने को मिल जाते हैं जो कि दोनों ही smartphone में यहां पर spot करा गया है एक 3.8 mm का left corner में एक punch hole camera हमें देखने को मिलेगा अगर दिस्प्ले की बात करें तो जो specifications निकल के आई हैं हमें oneplus 9 pro में देखने को मिल जाती है एक curved display और अगर हम बात करें oneplus 9 की तो हमें उहां पर सिफ एक flat display देखने को मिलती है दोनों ही smartphone में और यह दोनों ही 45W के wireless charging के साथ हमें देखने को मिल जाएंगे और अगर हम इनकी एक release date की बात करें तो यह हमें March के आदपास इंडिया में भी देखने को मिल जाएंगे जो कि हमें March के आदपास हम इने market में टेख पाएंगे तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाओ तो हमारे इस वीडियो को लाइक करने और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने और आने वाले लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए बैल के आइकन पर भी क्लिक क अजय कर देखने के लिए।